Hare krishna. भगवद गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे छठे अध्याय का तैतीसवां श्लोक। बहुत बहुत अनेक श्लोकों से भगवान ने योग की पद्धति बताई, मन को वश में करने के बारे में बताया, नियमित जीवन जीने के लिए प्रेरित किया, सारी चीज़ें एक परफेक्ट भक्त जो होता है उसके बारे में बताया और मेनली ये कहा कि मन को वश में करो तभी सब कुछ हासिल होगा। अब इस श्लोक से Arjun जी अपनी उस पर टिप्पणी कर रहे हैं कि भाई जो आपने मुझे बताया इसमें मुझे क्या समझ में आया या क्या मुश्किल लग रहा है। छठे अध्याय का 33 और 34, इसमें दो श्लोक अब Arjun बोलेंगे जो हम इस वीडियो में लेंगे। फिर भगवान ने क्या जवाब दिया वो हम अगली वीडियो में लेंगे। Arjun उवाच, Arjun ने कहा, हे मधुसूदन, आपने जिस योग पद्धति का संक्षेप में वर्णन किया है, नेचुरली भगवान ने बहुत डीप तो बताया नहीं था कि हाँ जी एक किताब ही लिख डाली हो पूरी कि कैसे आपने संन्यास लेकर जीवन व्यतीत करना है। उन्होंने तो थोड़ा सा कहा कि आप जो है किसी पवित्र स्थान में चले जाइए, वहाँ संन्यास के हिसाब से अपना एक आसन बिछाकर अपना बैठकर मुझ पर ही मेडिटेट कीजिए। देखा जाए तो बस मोटा माटी इतना ही बताया था। सो हे मधुसूदन, आपने जिस योग, योग पद्धति का संक्षेप में, ब्रीफ में वर्णन किया है वह मेरे लिए अव्यवहारिक है, मतलब मुझसे नहीं होगा ये, असहनीय है, मैं नहीं कर सकता, क्योंकि मेरा जो मन है वो चंचल और अस्थिर है। कौन बोल रहे हैं ये? Arjun जी, भगवान के परम भक्त, जो अपने ही शत्रु को देख के करुणा में हो गए थे, आंखों से आंसू निकल आए, इतने अच्छे भक्त। वो भगवान को क्या कह रहे हैं कि मेरा मन जो है वो चंचल है, अस्थिर है। तो इस बात को पढ़कर कहीं ना कहीं ये समझ में आता है कि जब इतना पावरफुल व्यक्ति का भी मन चंचल है, अस्थिर है, तो हमारी भी यही या इससे खराब स्थिति है। तो इसका मतलब ये भी हो गया कि अब अगर हमें अपने मन को वश में करना है, भक्ति में आगे बढ़ना है, तो कठोर कठोर एफर्ट्स करने होंगे। कठोर, सिंपल थोड़ा बहुत करने से नहीं होगा। ये बहुत बड़ा चैलेंज है। अब किसी को अगर बोला जाए तो 10वीं पास कर ले, 12वीं पास कर ले, बीए कर ले, बीकॉम कर ले, ये सब सिंपल एग्जाम्स हैं। और अगर किसी को आईएएस के एग्जाम में बैठना हो, आईएएस क्रैक करना हो, कितना मुश्किल है, है ना। थोड़े बहुत और भी मैं इस तरह के जानता हूँ, शायद एमबीए में शायद कोई कैट एंट्रेंस होती है, पता नहीं, ऐसे कुछ कुछ एग्जाम्स हैं जो बहुत मुश्किल माने जाते हैं। अब उनको पास करना कोई मजाक नहीं हो रहा है। मेडिकल एंट्रेंस, इंजीनियरिंग एंट्रेंसेस होती हैं, तो ये सब टफ एग्जाम्स हैं। तो अब टफ एग्जाम की तैयारी करनी है तो फिर उसी हिसाब से तैयारी भी करनी पड़ेगी अगर उसको क्लियर करना है। ऐसे मन को जीतना, मन को वश में करना इज सो डिफिकल्ट। Arjun सबसे पावरफुल व्यक्ति, सबसे अच्छे भगवान के भक्त, वो कह रहे हैं कि भाई मन जो है वो चंचल है, अस्थिर है। आपने बताया बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये मेरे लिए असहनीय है, अव्यवहारिक है, नॉन प्रैक्टिकल, मेरे से नहीं होगा ये, मैं नहीं कर पाऊंगा।
अगले श्लोक में Arjun जी चौंतीसवें श्लोक में कह रहे हैं, कृष्ण, क्योंकि मन चंचल है, अस्थिर है, उछल है, इधर उधर उछलता है, भागता है, हठीला है, हट करता है, जबरदस्ती यही करना है, और अत्यंत बलवान है, बुद्धि को भी हरा देता है। आप देखो हमारा जो मन होता है उसको जो करना होता है वो करना होता है। बुद्धि बोलेगी मत कर, फिर भी वो करता है। बुद्धि तो फिर बुद्धिमानी है ना, लेकिन मन होता है बदतमीज, और मन होता है हमारा दुश्मन, मन होता है हठीला, एक बच्चे की तरह, उसको जो करना है करना है, उसको समझना ही नहीं है क्या सही है क्या गलत है। यही Arjun जी कह रहे हैं कि मन चंचल है, उच्छृल है, हठीला है, अत्यंत बलवान है, अतः मुझे इसे वश में करना वायु को वश में करने से भी अधिक कठिन लगता है। वायु को वश में करना, आप समझ रहे हो क्या बोल रहे हैं वो? प्रचंड वायु जो होती है, आप देखो सब कुछ उड़ा के ले जाती है, लेकिन Arjun एक पावरफुल वॉरियर था, एक, एक मजबूत योद्धा, तो उसके पास इतनी ताकत थी कि वो अपने तीरों से प्रचंड वायु को भी कंट्रोल कर सकता था। तो उसने यही कहा है, भगवान मैं अपनी ताकत से प्रचंड वायु को रोक लूंगा, वायु को वश में कर लूंगा, नहीं अग्नि को वश में कर लूंगा, जल को वश में कर लूंगा। एक तरह से वो ये कह रहे हैं कि जो प्रकृति के तत्व हैं मैं अपनी ताकत से इनको कंट्रोल कर सकता हूँ, लेकिन मन को करना मुश्किल है, क्योंकि मन भौतिक नहीं है, मन आध्यात्मिक है। भौतिक किसी भी चीज़ को कंट्रोल करना फिर भी आसान है, आध्यात्मिक चीज़ है मन, कहीं ना कहीं आप उसको ऐसे टच तो नहीं कर सकते ना, है तो मन बड़ा टिपिकल। अभी आप मेरे साथ ये वीडियो सुन रहे हो, अभी मैं आपको बोलूं अमेरिका, अगर आप पहले कभी गए हो, एक सेकंड ना लगेगा, आप तुरंत अमेरिका में पहुंच जाओगे और वहाँ की बातें सोचने लगोगे, नहीं? या किसी भी अपने दूसरे शहर में गए होंगे, अब किसी दूसरे शहर में खुद इस भौतिक शरीर को लेके जाने के लिए कितने एफर्ट करने पड़ते हैं, गाड़ी में बैठो, ट्रेन में बैठो, प्लेन में बैठो, बट मन एक सेकंड में वहाँ पहुँच जाता है, तो पावरफुल तो है। तो मन जो है वो पूर्णतया भौतिक नहीं है, इसलिए कहीं ना कहीं मन को वश में करना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। चलो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर भगवान का जवाब सुनेंगे कि भगवान इसके लिए क्या जवाब देते हैं इस मन को वश में करने के लिए। कई बार जब बच्चा बोलता है ना सर ये क्वेश्चन तो बहुत मुश्किल है, तो फिर वो एक बार क्वेश्चन एक्सप्लेन करने के बाद दोबारा जब उसको एक्सप्लेन करते हैं तो दूसरी टेक्नोलॉजी से करते हैं कि अच्छा इस तरह से सॉल्व नहीं हुआ, अब इस तरह से बताता हूँ। सो भगवान भी हार तो मानने वाले हैं नहीं। तो Arjun ने जब प्रश्न किया है तो बहुत अति उत्तम जो है उसको जवाब मिलेगा कि इस चंचल मन को, जो कि वायु के वेग से भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, कैसे कंट्रोल में करें। तो अगली वीडियो में हम इसके बारे में पढ़ेंगे। Hare krishna.